तो हेलो दोस्तों, एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सबका स्वागत है। मैं हूं हफीज़ और आप देख रहे हैं GupShup With Hafeez. तो दोस्तों, south superstar Allu Arjun Rashmika Mandanna star film Pushpa देश भर में धूम मचा रही है। फिल्म को हिंदी बेल्ट में भी शानदार रिस्पांस मिला है। और दोस्तों, इसके बाद सब ये जानना चाहते हैं कि इस फिल्म में मुख्य किरदारों के पीछे आखिर किसकी आवाज़ें थीं। दोस्तों, इस वीडियो में आप सबको बताऊंगा कि Pushpa Hindi वर्जन में किस किस Dubbing Artist ने अपनी आवाज़ दी है। दोस्तों, शुरुआत करते हैं from the man himself the superstar Allu Arjun, जिन्होंने Pushpa का कैरेक्टर निभाया था और इनके पीछे जिन्होंने आवाज़ दी है वो है the very talented ShreyasTalpade. और दोस्तों, ट्रेलर देखने के बाद सबको ये लगा था कि Pushpa का कैरेक्टर जो है उसको वॉइस देनी चाहिए थी संकेत म्हात्रे को, लेकिन जब श्रेयस तलपड़े की आवाज़ में Pushpa का कैरेक्टर सबने देखा तो भाई Pushpa का कैरेक्टर कुछ और ही लेवल पे पहुंच गया और श्रेयस तलपड़े की आवाज़ Pushpa पर एकदम फिट बैठ गई। और दोस्तों, इसके बाद बात करते हैं रश्मिका मंदाना की। तो रश्मिका मंदाना का किरदार श्रीवल्ली के लिए हिंदी में आवाज़ बनी है voice over artist Smita Rosemary. और दोस्तों, इसके बाद बात करते हैं Pushpa के दोस्त बने जगदीश प्रताप भंडारी, जिन्होंने केशव का रोल किया था। और दोस्तों, इनके पीछे जिन्होंने आवाज़ दी है उनका नाम है एक्टर साहिल वैद। जी हाँ दोस्तों, साहिल वैद जो हमें शेरशाह में सिद्धार्थ मल्होत्रा के दोस्त के रोल में दिखाई दिए थे। और दोस्तों, इसके बाद बात करते हैं भंवर सिंह शेखावत की, जिसका रोल प्ले किया था फहाद फाजिल ने। और दोस्तों, इनके पीछे जिन्होंने आवाज़ दी है उनका नाम है राजेश खट्टर। जी हाँ दोस्तों, राजेश खट्टर ने अपनी दमदार आवाज़ देकर इस कैरेक्टर को जानदार बना दिया था। और दोस्तों, इसके बाद बात करते हैं फिल्म में मंगल श्रीनू का किरदार निभाने वाले एक्टर सुनील की। और दोस्तों, एक्टर सुनील को voice over artist Uday Sabnis ने अपनी आवाज़ दी थी। और दोस्तों, इसके बाद फिल्म में रंगीन जॉली रेड्डी का किरदार निभाने वाले एक्टर धनंजय को एक्टर मनोज पांडे ने अपनी आवाज़ दी है। और दोस्तों, इनके बड़े भाई का किरदार निभाने वाले एक्टर अजय शाह, जिन्होंने कोंडा रेड्डी का कैरेक्टर निभाया था, उनके पीछे आवाज़ थी एक्टर राजेश जॉली की। और दोस्तों, उन्होंने अपनी दमदार आवाज़ से इस कैरेक्टर को भी काफ़ी मजबूत बनाया था। और दोस्तों, last but not the least, Mangalam Srinu की पत्नी दक्षयानी का किरदार निभाने वाली अदाकारा अनुसुईया भारद्वाज के किरदार के लिए सबीना मौसम ने अपनी आवाज़ दी थी। तो दोस्तों, ये थे कुछ वॉइस ओवर आर्टिस्ट जिन्होंने हिंदी डब में इन एक्टर के पीछे अपनी दमदार आवाज़ देकर Pushpa को और भी ज़्यादा फेमस कर दिया है। फिलहाल दोस्तों, I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में। Till then take care, bye bye.